दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे अगर आप angel One application में अपना bank account दूसरा वाला ऐड करना चाहते हैं तो कैसे आप ऐड करेंगे। अगर आपको नहीं पता है कि angel One के अंदर एक से अधिक bank account कैसे ऐड किए जाते हैं तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखते रहिए और आपको डिटेल्स में स्टेप बाय स्टेप पता चल जाएगा कि आखिरकार angel One के अंदर आप अपना bank account कैसे ऐड करेंगे दूसरा वाला। तो सबसे पहले आप अपने अकाउंट पर क्लिक करिए। अकाउंट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको मिलेगा विड्रॉल, यहाँ पर मिलेगा फंड, यहाँ पर आप अपने पैसे ऐड कर सकते हैं। अगर आपको नहीं पता है कि पैसे ऐड कैसे किया जाता है तो इस पर मैंने एक आर्टिकल लिखा हुआ है कि angel One के अंदर फंड कैसे ऐड करें। उस आर्टिकल का लिंक नीचे मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप हमारी वेबसाइट पर जाके उस आर्टिकल को पढ़ सकते हैं। तो अब आपको यहाँ पर बताते हैं कि अपना dusra bank account कैसे ऐड करेंगे। Bank account add करने के लिए आपको अपने प्रोफाइल पर क्लिक करना है। प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको थोड़ा सा नीचे आना होगा। यहां पर आपकी सारी डिटेल्स आ जाएगी। एक डिटेल्स आपको यहां पर नीचे आना है, यहां पर मिलेगा ऐड bank account. ध्यान से देखेंगे, आपको इस पर क्लिक करना है। यहां पर आपका वो bank account रहेगा जो आपने ऐड किया होगा। ऐड अनदर bank account पर क्लिक करें। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। थोड़ा सा आप वेट करिए। यहाँ पर मिलेगा your bank register with us, आपको यहाँ पर कंटिन्यू इस एस पर क्लिक करना है। आपको इस पेंसिल के आइकन पर क्लिक करना है। जो भी आपका bank account हो आपको यहाँ पर सारा डिटेल्स उसका फिलअप करना होगा, जैसे कि अपना बैंक का आईएफएससी कोड, बैंक का नेम क्या है, ब्रांच का नेम क्या है, बैंक का एमआईआर यानी कि एमआईसीआर कोड क्या है, आपका bank account किस टाइप का है। उसके बाद bank account number डाल देना है, वही bank account confirm कर देना है और उसके बाद सबमिट पर क्लिक करना है। आपको याद रखना है कि ये सारी डिटेल्स आपके बैंक के पासबुक पर आपको देखने को मिल जाएगी, वहां से आप देखकर सारा डिटेल्स आप डाल दीजिए। और उसके बाद नीचे मिल जाएगा कंटिन्यू, फिर आप कंटिन्यू के इस बटन पर क्लिक करें और आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा हमारे पास अभी अटेंशन आ रहा है कि आपको यहाँ पर सारा डिटेल्स फिलअप करना है। तो चलो हम यहाँ पर सारा डिटेल्स अपना फिलअप करते हैं। यहाँ पर मैंने अपना सारा डिटेल्स फिलअप कर दिया है, जैसा कि आपको देखने को मिल रहा होगा। सबमिट के इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप इस सबमिट के इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट करना होगा। अब यहाँ पर आपको मिलेगा कंटिन्यू और यहाँ पर आपका bank account verify हो गया है, जैसा कि आप देख सकते हैं आपके बैंक में एक रुपए डिपॉजिट कर दिया गया है angel One की तरफ से। अब यहाँ पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे आप एक कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे आपका bank account यहाँ पर ऐड हो चुका है। आपके पास वन टाइम पासवर्ड आएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं one time password enter the OTP send your mobile number. आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया गया है, इसे आपको यहाँ से कॉपी करना है और यहाँ पर आपको डाल देना है और ऑथोराइज पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे थोड़ा सा वेट करिए, आपका bank account successful यहाँ पर ऐड हो जाएगा, आपका रिक्वेस्ट चला गया है।